हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और कल के लिस्टिंग IDEAFORGE की उसके बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। काफ़ी लोगों को हो सकता है कि नहीं पता हो, लेकिन दोस्तों कल ही IDEAFORGE TECHNOLOGY मार्केट्स में लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। LISTING DATE चेंज हो गई है और वो जो डेट है जो पहले 10 तारीख थी उसको 7 तारीख कर दिया गया है। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है जिनको नहीं पता है, पहले 10 से अब सेवेंथ ऑफ जुलाई को ही मार्केट्स में IDEAFORGE TECHNOLOGY की लिस्टिंग होने वाली है। लिस्टिंग को लेकर डेफिनेटली देर इज, uh, डिफ-, uh, जो एक डिफरेंस है वो अभी, uh, काफ़ी लोगों को नहीं पता है कि कौन सी डेट चेंज हो गई है। बट हाँ ये है कि IDEAFORGE की, uh, तारीख जो है वो 10 तारीख से हटके 7 तारीख पे हो गई है। और साइन डीएलएम को लेकर भी आपको मैं अपडेट दे देता हूँ। एज ऑफ नाउ तो कोई बात निकल के नहीं आई है एंड मोस्टली 10 तारीख को ही साइन डीएलएम भी लिस्ट होने वाला है। तो ये भी एक आपको बता दिया है मैंने बिकॉज ये एक अपडेट था, ठीक है। लेकिन इस वीडियो में हमारा मेन मकसद क्या होने वाला है, IDEAFORGE TECHNOLOGY की LISTING DAY STRATEGY बनाना। अगेन ये सिर्फ मेरा पर्सनल ओपिनियन है, पहले मैं क्लियर कर देता हूँ, कोई भी आपको कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट हम समझेंगे कि कल किस तरीके से लिस्टिंग होने वाली है। तो सबसे पहली बात तो जिनको भी IPO मिला है आपको सबसे पहले कॉन्ग्रेचुलेशन, जिनको नहीं भी मिला है उन लोगों के लिए भी वीडियो आप काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज क्या बाइंग हो सकती है इन लेवल्स पर। तो देखिए सिक्स सेवेंटी टू रुपीज़ के हिसाब से आपको टोटल मिलाकर एक शेयर मिला है। टोटल कितने शेयर है, 22 शेयर है आपके पास, जिन लोगों ने भी रिटेल में लगाया उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। सिक्स सेवेंटी टू पर शेयर है, 22 शेयर आपको कुल मिलाकर एक लॉट में मिलने वाले हैं। अब इसकी लिस्टिंग क्या होने वाली है, देखो सबसे पहली बात तो एक बात आपको समझनी पड़ेगी, वो है दोस्तों बिजनेस को लेकर। ये जो बिजनेस है ये कह सकते हैं हम, हम एक नया टाइप का बिजनेस है। आपको ऐसा नहीं दिखेगा कि इस, इस पूरे इंडस्ट्री के अंदर बहुत सारे प्लेयर्स हैं, नहीं, इट्स, इस पूरी इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी प्लेयर्स नहीं हैं। ये एक सबसे बड़ा हम कह सकते हैं पॉइंट है। लेकिन ये बात ज़रूर है कि ये बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री बनेगी आने वाले समय के अंदर। तो ये बात पता होना चाहिए आपको कि अभी करंट सिचुएशन क्या है, लेकिन क्या फ्यूचर सिनेरियो है। फ्यूचर सिनेरियो को लेकर भी एक चीज़ हमेशा दोस्तों थिंकिंग में रखनी पड़ेगी अगर आप स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर रहे हैं। शॉर्ट टर्म की बात, अ, अगर हम नहीं भी करें तो ठीक है, लेकिन क्योंकि LISTING DAY STRATEGY की बात हो रही है तो ये बात आपको मैं बता देता हूँ कि मार्केट्स ऐसी कंपनीज को करंटली प्रीमियम दे रहा है, अच्छा खासा प्रीमियम दे रहा है। एग्जाम्पल्स भी आपको मैं दे सकता हूँ। एक एग्जाम्पल है द्रोणाचार्य का, एक एसएमई कंपनी थी, लाजवाब लिस्टिंग हुई थी उसकी। IDEAFORGE TECHNOLOGY लाजवाब सब्सक्रिप्शन आया, लाजवाब लिस्टिंग होने वाली है। एक और अभी, अ, एसएमई IPO आया है ड्रोन का ही, और उसकी भी ग्रे मार्केट भयंकर चल रही है और वो भी बहुत अच्छा सब्सक्रिप्शन ग्रैब करेगा, इसकी काफ़ी ज़्यादा संभावना है। तो ये मान के चलिए कि ये इस इंडस्ट्री से जुड़ी हुई, ड्रोन इंडस्ट्री से, डिफेंस इंडस्ट्री से जुड़ी हुई जो भी कंपनीज आएगी करेंटली, उसको मार्केट काफ़ी, मैं ये कह सकता हूँ, अच्छा रिस्पॉन्स देगा अगर कंपनी में थोड़ी सी भी अच्छाई है, थोड़ी सी भी। ऐसा नहीं कि कंपनी बहुत ही बुरी हो और डिफेंस की हो फिर आ जाए फिर आप बोले कि इसको तो नहीं मिल रहा, नहीं, थोड़ी सी भी अच्छी हो उसको काफ़ी अच्छा यहाँ पर मार्केट्स में, अ, प्रीमियम मिलेगा, मार्केट उसको अच्छा खासा प्रीमियम पे लिस्ट करवाएगा, ये आपको मैं कह सकता हूँ, ठीक है। अब करंट जो इसकी ग-, अ, अ, प्राइस टू अर्निंग थी, अगर मैं बात करता हूँ तो वो है 87.54 की, यानी 87.54 की प्राइस टू अर्निंग पे ऑलरेडी मार्केट्स में आया था और उसके बावजूद भी आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ से और ऊपर ही लिस्ट होने वाला है। यानी इसका जो वैल्यूएशन है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो वैल्यूएशन है वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव हो जाएगा। तो मैं ये कह सकता हूँ कि लिस्टिंग के बाद खरीदना थोड़ा सा जोखिम भरा हो सकता है। अब कौन से लेवल से, चलिए उसके ऊपर बात कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो अगर मैं ग्रे मार्केट चेक करता हूँ, राइट, दो तीन ग्रे मार्केट चेक कर लेंगे, दो ग्रे मार्केट चेक कर लेंगे, तो पहली जो वेबसाइट है वहाँ पर ग्रे मार्केट है ऑलमोस्ट फाइव फोर्टी फाइव रुपीज़। इसका मतलब क्या है कि 81% का प्रीमियम मार्केट देने को तैयार है, 81%, राइट। तो पहला तो कितना दिख रहा है आपको, 81% का प्रीमियम। सेकंड अगर मैं चेक करता हूँ साइट पे, सेकंड वेबसाइट पे भी अगर मैं आइडिया फोर्ज की ग्रे मार्केट चेक करता हूँ तो ग्रे मार्केट एग्जैक्टली सेम है। इसका मतलब क्या है कि मार्केट्स कम से कम इसको 80% प्रीमियम देने को तो तैयार है ग्रे मार्केट। तो अगेन ये एग्जैक्ट मार्केट नहीं है, ये ग्रे मार्केट का मतलब यही होता है कि वहाँ पर भी ट्रेड्स होते हैं। सो, उसके हिसाब से अभी अगर कोई वैल्यू मिल रही है तो वो फाइव फोर्टी फाइव रुपीज़ मिल रही है अबाउ द प्राइस बैंड, यानी six seventy two plus five hundred and forty five, इतना अभी करंट जो मार्क ग्रे मार्केट है वो देने को तैयार है। अब ग्रे मार्केट का मतलब ये नहीं है कि एग्जैक्ट इसी पे ओपनिंग होने वाली है। ग्रे मार्केट का मतलब ये नहीं है कि अगर ये बता रहा है कि पाँच सौ पैंतालीस रुपये और मिलेंगे तो पक्का पाँच सौ पैंतालीस रुपये ही मिलेंगे, नहीं, इससे ऊपर भी जा सकता है, इससे नीचे भी जा सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी होती है। ये उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिन लोगों ने फर्स्ट टाइम किसी आईपीओ के अंदर अप्लाई किया था और उनको ये आईपीओ मिला है, ठीक है। अब मेरा एस्टिमेट क्या है मैं आपको ये बता देता हूँ। तो सबसे पहले अगर ग्रे मार्केट का हिसाब देखते हैं तो ग्रे मार्केट तो यही कहता है कि कम से कम ये जो आईपीओ है ये लिस्ट होगा 1217 पे। अगर प्राइस की बात कर ले तो एक हज़ार दो सौ सत्रह रुपये के आसपास लिस्ट होगा। इसका मतलब जो मुनाफा भी बैठता है वो ऑलमोस्ट दोस्तों यहाँ पर पर लॉट ग्यारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का, कितना, eleven thousand nine hundred and ninety rupees approx. आप बारह हज़ार मान के चल सकते हैं कि बारह हज़ार रुपये तक का मुनाफा जो है वो एक इंडिविजुअल को होने वाला है इस आईपीओ के अंदर। अप्रॉक्स ग्रे मार्केट का तो यही मानना है कि हाँ इतने के ऊपर लिस्टिंग होनी चाहिए। देखिए मार्केट्स जो है वो डेफिनेटली सबसे इंपॉर्टेंट, अब मेरा जो मैं भी बता रहा हूँ, मार्केट सबसे पहली बात तो क्या है कि बहुत बढ़िया चल रहा है। मार्केट्स के अंदर आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। आज भी अगर आपने नोटिस किया होगा तो शुरुआत में, अ, एशियन मार्केट्स डाउन थे, अ, एस जो गिफ्ट निफ्टी है वहाँ पर भी आपको ज़्यादा कुछ ऊंचा उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिल रहा था, मोस्टली मार्केट्स नीचे खुलने वाले थे, लेकिन स्टिल मार्केट की जो ब्रेथ है ना वो बहुत मजबूत है। और ऐसा नहीं कि कोई एक स्टॉक चल रहा है, अभी आप पूरे सब हर एक स्टॉक को पार्टिसिपेट करता हुआ देख रहे हैं। तो एक बात तो मैं आपको ये कह सकता हूँ कि मार्केट्स का जो व्यू है वो बहुत अच्छा है। तो मैं ये भी आपको कह सकता हूँ कि यहाँ पर बहुत चांसेस है कि जो 672 का प्राइस बैंड है उससे और कम से कम यहाँ पर पाँच सौ पचास रुपये से लगाकर पाँच सौ अस्सी रुपये और मिलेंगे, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत हायर है। तो मेरा हायर एंड और लोअर एंड यही है कि कम से कम पाँच सौ पचास रुपये तो और मिलने चाहिए, यानी जो 672 का प्राइस बैंड है वहाँ से फाइव फिफ्टी रुपीज़ और ऊपर लिस्ट होने की पॉसिबिलिटी मुझे बहुत दिखती है। इसका मतलब यही है कि इसकी जो लिस्टिंग है जो मैं मान के चलता हूँ उस होने वाली है एट अराउंड 1220, अगर मैं इसको राउंड ऑफ कर लेता हूँ, एंड 1250 के बीच में।
1220 से 1250 के बीच में ये कैसे भी करके लिस्ट होना चाहिए। अगर 1220 के नीचे लिस्ट होता है तो मैं मानता हूँ कि थोड़ी सी लो लिस्टिंग हुई। अब इसको ख़राब तो बिल्कुल कह नहीं सकते, बट ये है कि हाँ थोड़ी सी लो लिस्टिंग होगी। बट ये है कि अगर 1250 के और ऊपर लिस्ट होता है तो इसका मतलब ये है कि मार्केट्स ने एक बहुत अच्छा प्रीमियम दे दिया है और मार्केट्स ने इसको बहुत ज़्यादा बढ़िया तरीके से लिस्टिंग करवाई है। ये ओवरऑल मैं ये मान के चलूँगा, because twelve fifty के ऊपर लिस्ट होना एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी, बहुत हाई बात हो जाएगी। हो भी सकता है कि यहाँ से लिस्ट हो जाए कि डबल ही खुल जाए डायरेक्ट, बट उसकी पॉसिबिलिटी अभी भी मुझे थोड़ी सी लो लगती है बिकॉज मार्केट्स ने इसको बहुत अच्छा प्रीमियम ऑलरेडी दे रखा है और 80% के ऊपर अगर कोई IPO खुलता है तो एक बात तो अपने दिमाग से निकाल देना है कि क्या इसके बाद बाइंग करनी है। मेरा तो पर्सनल ओपिनियन है, अगेन कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, अगेन डिस्क्लेमर है, बट बड़ी बात यही है कि हाँ मुझे ये लगता है कि ये 80% ऊपर लिस्ट होने के बाद इसकी वैल्यूएशंस बहुत हाई हो जाएगी और आई थिंक कोई ऐसा बिजनेस नहीं है ये कि हीरे मोती बिल्कुल निकल रहे हैं, लोहा अपन पीट रहे हैं उसके बाद बावजूद हीरे मोती निकल रहे हैं, ऐसा नहीं है ना। तो आई थिंक ये है कि हाँ न्यू बिजनेस है तो मार्केट्स हमेशा देखिए एक्साइटिंग रहेगा, मार्केट्स में ऐसे बिजनेसेस को अच्छे प्रीमियम मिलेंगे, बट अगेन उसके बाद जो प्रीमियम मिल रहे हैं उसको थोड़ा सा भी हमको देखना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से उसके बाद बाइंग करने का कोई सेंस क्रिएट नहीं होता है, थोड़ा सा ये आई थिंक करेक्ट होगा और उसके बाद लेने में ज़्यादा मज़ा आएगा रेदर देन कि हाँ बिल्कुल ही बाइंग करने के लिए भागें। तो मेरा मानना क्या है कि अगर ये बारह सौ रुपये के ऊपर लिस्ट होता है तो मेरे हिसाब से ये कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं होगी उन लोगों के लिए कह रहा हूँ जिन लोगों के पास अलॉटमेंट नहीं आया है। बिकॉज क्या होता है ना कि आप अगर 1250 के आसपास खरीद ले एंड उसके बाद ये लगातार गिरता जाए, कोई इसकी वो गारंटी नहीं है ना। तो ये बात हमको हमेशा समझना है कि एक अच्छी लिस्टिंग के बाद it's better to wait and watch. ये नहीं है कि हमको पार्टिसिपेट करना ही है कुछ भी हाल में। अब आपका पैसा है, आपकी मर्जी है, वो आपका डेफिनेटली डिसीजन होने वाला है। मेरा क्या मानना है वो आपको मैंने बता दिया है। मेरा मानना यही है कि जो मुनाफा भी है, राइट, जो मुनाफा भी है वो पर इंडिविजुअल को अच्छा खासा होने वाला है, उसके अंदर कोई चिंता करने वाली बात नहीं है। अगर देखा भी जाए ना तो कम से कम ग्यारह हज़ार चार सौ चालीस रुपये का मुनाफा तो होना ही चाहिए और ग्यारह हज़ार चार सौ चालीस से और भी ऊपर ऊपर लिस्ट अगर लिस्टिंग होती है तो ग्यारह हज़ार चार सौ चालीस से मेरा मानना यह है कि कम से कम बारह हज़ार सौ के बीच में इसका मुनाफा पर इंडिविजुअल को होने वाला है। मतलब ये कि कम से कम ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये से बारह हज़ार रुपये तक का तो मुनाफा आप मान के चलिए। अगर इसके ऊपर मुनाफा मिलता है तो वेल एंड गुड, नीचे भी मिलता है थोड़ा बहुत तो कोई चिंता करने वाली बात नहीं है, एक बहुत अच्छा रिटर्न आपको मिल जाएगा। एंड डेफिनेटली उसके बाद आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि आपको क्या करना है। मेरा मानना यह है कि वैल्यूएशन थोड़ी सी हाई हो जाएगी तो बेटर ये है कि थोड़ा सा मुनाफा बांध लिया जाए, बट अगेन पैसा आपका है, आपको विचार होना चाहिए आपको क्या करना है। मेरा तो काम है मेरा पर्सनल ओपिनियन देना, जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ उसको लेना है नहीं लेना है वो बिल्कुल आपके ऊपर है। अगेन ये आपको कहूँगा। तो मेरे हिसाब से लिस्टिंग तो एग्जैक्ट वापस से बता देता हूँ कि इसकी जो लिस्टिंग होने वाली है वो ओवरऑल मैं मान के ये चलूँगा कि इसकी लिस्टिंग कल सिक्स सेवेंटी टू में पाँच सौ बीस रुपये आप जोड़ लीजिए, जो करीबन वन वन नाइन टू बैठता है। वन वन नाइन टू या फिर वन वन नाइन ज़ीरो से कम से कम ये ऊपर लिस्ट होना चाहिए।
Around six seventy two plus five fifty जो ऑलमोस्ट दोस्तों आता है वन टू टू टू, यानी बारह या ये मान के चलिए बारह सौ से बारह सौ बीस, बारह सौ तीस के बीच में इसकी कल लिस्टिंग होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा दिखती है। अगर एग्जैक्ट आपको मैं वैल्यू बताऊं, इसके ऊपर लिस्ट होता है तो बिल्कुल अच्छा है, इसके ऊपर लिस्ट होता है तो बहुत अच्छा है। उसके बाद आपको मुनाफा बांधना आना चाहिए, आपकी इच्छा होनी चाहिए कि आपको पचास परसेंट बांधना है, सौ परसेंट बांधना है, बीस परसेंट बांधना है, तीस परसेंट प्रॉफिट बांधना है, वो क्या है वो आपका पर्टिकुलर डिसीजन होने वाला है। मैं अगर होता तो मैं थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करने के ऊपर सोचता, बिकॉज वैल्यूएशन हाई हो जाती है एंड उसके बाद आई थिंक मार्केट्स कितनी वैल्यू कर देगा ऐसी कंपनीज को, फिर वो जब गिरना चालू होते हैं तो वो बहुत तेज़ी से नीचे आते हैं। ये मुझे एक फियर रहेगा जब अगर इसके ऊपर लिस्ट होता है तो। तो होपफुली दोस्तों आपको समझ में आया होगा। अगेन अभी भी मैं ये कहूँगा कि चांसेस दिख रहे हैं डबल लिस्टिंग होने के, बिकॉज जो सब्सक्रिप्शन निकल कर आया है, हो सकता है कि कोई फंड भी वापस से इसके अंदर बाइंग करने आ जाए, बट देखना यही होगा कि आते हैं कि नहीं आते हैं, ये भी अपने आप में क्वेश्चन हो सकता है। Since subscription was very high, was very very high, बहुत अच्छा पैसा आया, ऐसा पैसा बहुत कम आईपीओ में आपने हाल फिलहाल में देखा था और ये उनमें से एक आईपीओ था। तो देखना यह है कि क्या कोई फंड बाइंग करने आता है, वैसे तो पॉसिबिलिटी कम दिखती है, लेकिन अगर आ जाता है तो उस तक थोड़ा बहुत और रैली कर जाए। बट स्टिल मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है वो आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है कि इसके बाद आई थिंक प्रॉफिट बांधना, मेरा सुझाव ये रहेगा कि हाँ मैं प्रॉफिट बांध लेता, बाकी आपको अपना डिसीजन लेना है। इस वीडियो में इतना ही था। आपका क्या आपको क्या लगता है ये मुझे बताइए, क्या लगता है कितने पर लिस्ट होने वाला है? एग्जैक्ट वैल्यू कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि कितने पे लिस्टिंग होने वाली है। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.